गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम science class seventh lesson six पौधों में पोषण के अंतर्गत परपोषी पौधों के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, जैसे कि हम जानते हैं कि जो पौधे अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा स्वयं बनाते हैं वो स्वपोषी कहलाते हैं, और जो पौधे अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं और अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, ऐसे पौधों को परपोषी कहते हैं। बच्चों, तुमने बरसात के दिनों में सड़े गले पदार्थों पर या पुरानी लकड़ी के ऊपर कुछ छतरी नुमा आकृति को उगते हुए देखा होगा। ये क्या हैं? ये कुकुरमुत्ता होते हैं जिनमें कि क्लोरोफिल नहीं पाया जाता, इसलिए ये पौधे अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। ऐसे पौधों को मृतोपजीवी पौधे कहते हैं। बच्चों, कुछ वृक्षों पर तुमने पीली रंग की बेल को लिपटे हुए देखा होगा। यह अमर बेल है, इसमें जड़ें नहीं पाई जाती बल्कि चूषकांग होते हैं, जिनकी सहायता से यह पोषी पौधे से भोजन और जल प्राप्त करता है। ऐसे पौधे पूर्ण परजीवी कहलाते हैं। अब कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जिनमें क्लोरोफिल तो होता है, लेकिन जल और खनिज लवण के लिए ये पौधे पोषी पौधे पर निर्भर रहते हैं। ऐसे पौधे आंशिक परजीवी कहलाते हैं, जिसका एग्जाम्पल है चंदन। कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जो साथ-साथ इस प्रकार रहते हैं कि एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। जैसे दाल और मटर की अगर जड़ों को ध्यान से देखें तो उनमें कुछ गांठें पाई जाती हैं। इन गांठों में राइजोबियम नाम के जीवाणु रहते हैं जो कि वायुमंडल की नाइट्रोजन को घुलनशील नाइट्रेट्स में बदल देते हैं। यह नाइट्रेट्स पौधों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और इसके बदले में जीवाणुओं को रहने के लिए स्थान मिल जाता है। इस प्रकार का संबंध सहजीवन कहलाता है और ऐसे पौधे सहजीवी कहलाते हैं। बच्चों, क्या तुमने कभी ऐसे पौधों के बारे में सुना है जो कीटों को खाते हैं? जी हाँ, प्रकृति में कुछ ऐसे पौधे भी पाए जाते हैं जो कीटों को पचा जाते हैं। अब इनमें क्लोरोफिल भी होता है और ये अपना भोजन खुद बना लेते हैं। फिर ये कीट कीटों को क्यों खाते हैं? ये नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए कीटों का भक्षण करते हैं। ऐसे पौधे कीटभक्षी पौधे कहलाते हैं। इसका उदाहरण है घटपर्णी, जिसे नेपेंथीज भी कहते हैं, जिसमें पौधे की पत्तियां घड़े के आकार में बदल जाती हैं। और इसका उदाहरण, इसके अलावा इसका उदाहरण ड्रोसेरा, वीनस फ्लाई ट्रैप आदि भी हैं। ये सभी कीटभक्षी पौधे कहलाते हैं। और बच्चों, अब है एक्सरसाइज टाइम। अभ्यास प्रश्नों के साथ अब आज का सत्र समाप्त करते हैं और फिर मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।